हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मैं फिर से आपके सामने एक अपना नया वीडियो लेके आई हूँ। पहले मैं आपको वीडियो के माध्यम से दो पाठ पढ़ा चुकी हूँ। पहला था हम पंछी उन्मुक्त गगन के और दूसरा था दादी माँ। समझ में आ गया होगा? आज मैं तीसरा पाठ लेके आई हूँ, हिमालय की बेटियाँ। अब हिमालय की बेटियाँ कौन सी होती हैं? तो जितनी भी नदियाँ निकलती हैं, सतलुज है, गंगा है, यमुना है, ये सब हिमालय की बेटियाँ ही हैं, क्योंकि इसका निकास, इसका निष्कासन, इसकी उत्पत्ति हिमालय से हुई है, इसीलिए इन सारी नदियों को हम हिमालय की बेटियाँ कहते हैं। इस पाठ में लेखक ने हिमालय से निकलने वाली नदियों को ममता भरी आँखों से देखते हुए समस्त नदियों को हिमालय की बेटियाँ कहा है। लेखक को नदियाँ सम्भ्रांत महिला की भांति प्रतीत होती हैं। लेखक ने नदियों को माँ के समान, मौसी के समान, दादी के समान, नानी के समान प्रेम से परिपूर्ण बताया है। जिस तरह माँ, मौसी, दादी, नानी से मिलने के पश्चात हमको प्रेम की प्राप्ति होती है, उसी प्रकार <clears throat> नदियों में स्नान करने से हमें एक स्नेह की और प्रेम की अनुभूति होती है। हिमालय की बेटियों में लेखक ने बताया है कि लेखक अभी तक हिमालय नहीं गया था, वह दूर से ही इन नदियों को देखा करता था। तो वो नदियाँ जब दूर से दिखती थी तो बड़ी गंभीर शांत दिखाई देती थी और अपने आप में खोई हुई सी लगती थी। ऐसा लगता था संभ्रांत महिला, सम्मानित होता है बच्चों, सम्मानित महिला के समान प्रतीत होती थी। उनके प्रति मेरे दिल में आदर श्रद्धा के भाव थे। माँ और दादी, मौसी और मामी की गोद की तरह उनकी धारा में डुबकियाँ लगाया करता था। नदियों के लिए लेखक के मन में बहुत ही ज़्यादा आदर थी, बहुत ही ज़्यादा श्रद्धा के भाव थे। जैसा कि हम लोग गंगा स्नान वगैरह करने जाते हैं, यमुना पर जाते हैं, आचमन करते हैं, उनका पूजन करते हैं, क्योंकि हम उनको माँ के समान मानते हैं। और माँ को जब हम श्रद्धा से देखते हैं तो जो माँ के समान है उसको भी तो श्रद्धा से देखेंगे। परंतु इस बार जब लेखक हिमालय गया, हिमालय पर जाकर के उनको पास से देखा, किनको, उन नदियों को जब पास से देखा तो पता चला कि जो दुबली पतली गंगा, यमुना, सतलज मैदानों में उतरकर कितनी विशाल हो जाती है, क्योंकि ग्लेशियर जब पिघलते हैं तब नदियाँ जल के रूप में नीचे गिरती हैं, गिरती हैं तो वो उछलती कूदती हैं। तो वो एक जैसे बचपन में कोई भी कन्या उछल कूद करती है, किलकारियाँ मारती है और बहुत ही ज्यादा आकर्षक लगती है, इसी तरह जब ये हिमालय पर निकलती हैं, हिमालय से निकलती हैं, तब ये बहुत ज्यादा आवाज करती हुई, हंसती हुई, खिलखिलाती हुई निकलती हैं। और मैदान में जैसे जैसे ये निकलती जाती हैं वैसे वैसे बहुत ही ज्यादा गंभीर होती जाती हैं। किसी लड़की को जब मैं देखता हूँ, किसी कली पर जब मेरा ध्यान अटक जाता है, तब भी इतना कौतूहल और विस्मय नहीं होता जितना कि इन बेटियों की बाल लीला देख करके। लेखक ने नदियों की तुलना किससे करी है? एक मानवीकरण किया है, मनुष्यों से कर दी। जिस प्रकार खिलखिलाती हुई लड़कियों को देखकर सभी लोग बहुत ही ज़्यादा आकर्षित हो जाते हैं। बचपन में छोटी छोटी लड़कियाँ जो हैं, इधर से उधर बड़ी प्यारी तरह से बात करती हैं, एक जगह बैठती ही नहीं। इसी तरह हमारी सारी नदियाँ एक जगह टिक कर नहीं बैठती, इधर से उधर किलकारियाँ भरती हुई वो मैदान की तरफ़ भागी चली जाती हैं, भागी चली जाती हैं। इस सबको देखकर लेखक को आश्चर्य होता है, क्योंकि जब वो लेखक हिमालय को दूर से देखता है तो उसे गंभीर और शांत लगती हैं सारी नदियाँ, लेकिन जब वो पास जाता है तो वो उछल की, उछलती हुई, कूदती हुई दिखाई देती हैं। कल फिर मिलती हूँ बच्चों दूसरी वीडियो के साथ में।